CHSL की जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुकी है और इसमें जो है वो आपको अगर आप EWS category से बिलोंग करते हो तो देखो EWS category के लिए आपको क्या होगा कि आपको जो है वो EWS certificate produce करना पड़ेगा एज सिंपल। ये जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप S S C dot G O V dot in की वेबसाइट से जो है वो देख सकते हो। और जो last date of form filling है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, seven five twenty twenty four. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपका सर्टिफिकेट कब तक का बना होना चाहिए और भी सर्टिफिकेट से रिलेटेड जानकारी। So watch this video till end ताकि आपकी जो भी जानकारी हो या क्वेरी हो तो वो सारी जो है वो क्लियर हो जाए। तो देखो यहाँ पे आप अगर 6.1 क्लॉज में आते हो तो आपको लिखा गया हुआ है कि जो आपका, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसका रिस्पेक्टिव आपके पास सर्टिफिकेट, कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए। और वहीं अगर आप नीचे में आओगे तो इसके आपको जो है वो यहाँ पे लिखा गया हुआ है कि जो आपका सर्टिफिकेट है वो क्रूशियल डेट से पहले बना होना चाहिए। और क्रूशियल डेट कौन सी होती है, जो कि last date of form filling होती है। तो आपका certificate last date of form form filling से पहले बना होना चाहिए। तो last date of form filling कब है, सेवन मई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। तो आपका सर्टिफिकेट सेवन मई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से बना पहले बना होना चाहिए। और साथ ही अगर यहाँ पे 6.6 वाले क्लॉज को आप देखोगे तो इसमें लिखा गया हुआ है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो valid ईयर होना चाहिए 2022 टू 2024 टू 2025 और फाइनेंशियल ईयर होना चाहिए 2023 टू 2024। इसके बारे में जो है वो अगर मैं बता दूं तो देखो इसका जो फॉर्मेट होता है कुछ ऐसा फॉर्मेट होता है, इस फॉर्मेट पे आपका जो है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। और जो यहाँ पे valid ईयर है वो valid ईयर आपका 2024 टू 2025 लिखा होना चाहिए। और जो यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर है ये 2023 टू 2024 लिखा होना चाहिए। तो ये बात आपको जो है वो बहुत अच्छे से पता हो ताकि आप जो है वो कोई भी मिस्टेक ना करना। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो और अगर आपको जो है वो कोई भी इशू होती है पढ़ाई को लेकर तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत के कुछ वीडियोस देख सकते हो। जैसे देखो यहाँ पे आचार्य प्रशांत ऑन स्टूडेंट्स आप सर्च करोगे तो काफ़ी अच्छे जो है वो ये जो है वो एक यूट्यूबर भी हैं, रिलीजियस टीचर भी हैं, तो आपको जो है वो काफ़ी हेल्प मिलेगी, गाइडेंस भी मिलेगी ताकि आप जो है वो अपने पढ़ाई को अच्छे से कर पाओ और कौन सी पढ़ाई में अच्छे से आपको स्केल करना है इसके लिए भी आपको एक अच्छा सा वीडियो की गाइडेंस भी मिलेंगी। तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो आचार्य प्रशांत ऑन स्टूडेंट्स और आपको जो है वो बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस भी मिलेंगी, या फिर आप अपने स्पेसिफिक क्वेश्चन से भी रिलेटेड सर्च कर सकते हो। Okay, back to our discussion. तो यहाँ पे अब आते हैं कि EWS के बारे में देखोगे तो देखो रिजर्वेशन जब आपको मिलेगी तो उसके लिए जो है वो ये दो टाइप के केसेस मैंने लिए हैं कि हो सकता है कि आपके पास पुराना सर्टिफिकेट हो, तो जो पुराना वाला सर्टिफिकेट होगा वो आपका हो सकता है कि एक अप्रैल दो हज़ार ट्वेंटी, दो हज़ार तेईस के बाद बना हुआ हो और थर्टी फर्स्ट मई मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से पहले बना हुआ हो। तो अगर आपका सर्टिफिकेट ये वाला केस में लाई करता है तो आपका सर्टिफिकेट valid नहीं होगा, आपको सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद बनवाना होगा। ये जो राइट साइड में मैंने लिखा है ना बॉक्स में, आपको सर्टिफिकेट इस इसके अकॉर्डिंग ही बनाना होगा। अगर आपका पुराना सर्टिफिकेट होगा देन वो valid नहीं होगा। तो ये बात को मैं बहुत अच्छे से बता दे रहा हूँ क्योंकि 6.6 जो पॉइंट है उसमें यही लिखी गई हुई है। सो मेक श्योर कि आप जो है वो इसका पालन करें ताकि आपको जो है वो फर्दर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और ये जो सर्टिफिकेट का फॉर्मेट है इसी फॉर्मेट पे आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। एंड अगर आपको और भी कोई क्वेरी होती है कि सर्टिफिकेट EWS certificate कैसे बनता है उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो जो है बना दी है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, सो आई होप कि आपको जो है वो सारी इसमें बात पता चल गई होगी। एंड ये जो डेट्स हैं इसको मत भूलना, आपका जो valid ईयर है वो दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार पच्चीस लिखा होना चाहिए, फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस लिखा होना चाहिए। और जो आपका सर्टिफिकेट का डेट होगा, जैसे ये जो सर्टिफिकेट का डेट है, ये सर्टिफिकेट का डेट आपका नोटिफिकेशन के डेट से पहले होना चाहिए। मीन्स आपको सर्टिफिकेट सात पाँच दो हज़ार चौबीस से पहले बनवाना है, तभी आपको डॉक्यूमेंट verification के समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, वरना आपको डॉक्यूमेंट verification के समय प्रॉब्लम हो सकती है।